श्री गणेशाय नमः। नमस्कार मित्रों, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN GANGA में। कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को कार्तिक पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान शिव ने त्रिपुरा नाम के राक्षस का वध किया था, इसलिए इस पूर्णिमा को त्रिपुरा पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। कार्तिक पूर्णिमा को गंगा स्नान और महाकार्तिकी भी कहा जाता है। आज के इस वीडियो में बात करेंगे कार्तिक पूर्णिमा 30 नवंबर 2020 को है, उस दिन पूर्णिमा की तिथि क्या रहेगी, पूजन विधि क्या है और क्या है कार्तिक पूर्णिमा की कथा व महत्व। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। कार्तिक पूर्णिमा के दिन भगवान कार्तिकेय की पूजा की जाती है। भगवान कार्तिकेय को दक्षिण दिशा का स्वामी माना जाता है। पूर्णिमा के दिन व्रती को सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर साफ वस्त्र धारण करने चाहिए। उसके पश्चात भगवान कार्तिकेय की पूजा के लिए सबसे पहले एक साफ चौकी लेकर उस पर गंगा जल छिड़के, उस पर लाल रंग का वस्त्र बिछाएं। उसके बाद उन्हें पुष्प, घी और दही आदि अर्पित कर उनके मंत्रों का जाप करें। भगवान कार्तिकेय की कथा सुने या पढ़े और उसके बाद भगवान कार्तिकेय की पूजा धूप व दीप से आरती कर कर करे। भगवान कार्तिकेय की आरती उतारने के बाद उन्हें भोग अर्पित करें। आप भगवान कार्तिकेय को भोग में गुड़ से बनी हुई मिठाई अर्पित कर सकते हैं। कार्तिक पूर्णिमा 2020 में 30 नवंबर 2020 दिन सोमवार को है। पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ होगा 29 नवंबर की दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट पर और समाप्ति होगी 30 नवंबर की दोपहर दो बजकर उनसठ मिनट पर। कार्तिक पूर्णिमा की कथा के अनुसार एक राक्षस जिसका नाम त्रिपुरा था, उसने ब्रह्मा जी को कठोर तपस्या की। त्रिपुर की तपस्या से तीनों लोकों में हाहाकार मच गया। सभी देवताओं ने त्रिपुर के इस कठोर तप को तोड़ने का निर्णय लिया। उसके लिए उन्होंने बहुत ही सुंदर अप्सराएं त्रिपुर के पास भेजी, लेकिन फिर भी त्रिपुर की तपस्या भंग नहीं हुई। जब त्रिपुर की तपस्या भंग नहीं हुई तो अंत में ब्रह्मा जी को विवश होकर त्रिपुर के सामने प्रकट होना पड़ा। इसके बाद ब्रह्मा जी ने त्रिपुर को वरदान मांगने के लिए कहा। त्रिपुर ने ब्रह्मा जी से वर मांगा कि उसे ना तो कोई देवता मार पाए और ना ही कोई मनुष्य। ब्रह्मा जी ने त्रिपुर को ये वरदान दे दिया। उसके बाद त्रिपुर ने लोगों पर अत्याचार करना शुरू कर दिया। त्रिपुर के अंदर अंदर अहंकार इतना बढ़ गया कि उसने कैलाश पर्वत पर भी आक्रमण कर दिया। उसके बाद भगवान शिव और त्रिपुर के बीच में बहुत ही भयंकर युद्ध हुआ। ये युद्ध काफ़ी लंबे समय तक चला। उसके बाद भगवान शिव ने ब्रह्मा जी और श्री हरि नारायण विष्णु की मदद से त्रिपुर का अंत किया। तो ये थी कथा कार्तिक पूर्णिमा की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।